बोलने वाली गुफा भाग 3। शेर सिंह और चिता वह दोनों भेड़िए को पकड़ के पूछने लगते हैं, हिरण का बच्चा कहाँ पर है? भेड़िए के मुंह से एक ही शब्द निकलता है, हिरण का बच्चा मेरे पास नहीं है। तभी शेर सिंह भेड़िए को धमकी देता है, अगर तूने सच नहीं बोला तो मैं तुझे मार दूंगा। शेर सिंह थोड़ी झपट दिखाता है। तभी भेड़िया डर के मारे बता देता है, सरदार मुझे मारो मत, मैं जंगल के सभी जानवरों के बच्चों को चुराकर एक जादुई गुफा के पास छोड़ देता हूँ। वह गुफा मुझे बदले में जादुई शक्ति देने वाली है, इसलिए मैं जंगल के किसी भी जानवर के बच्चों को चुराकर गुफा के अंदर छोड़कर आता हूँ। तभी चिता और शेर सिंह एक दूसरे की तरफ देखकर चौंक गए और उसे पूछने लगे, वह गुफा कहाँ पर है? भेड़िए ने उनको गुफा कहाँ पर है ये बता देता है और वह दोनों भेड़िए को लेकर उस गुफा के पास चले जाते हैं। वह गुफा के पास जाने के बाद वह दोनों सिर्फ भेड़िए को गुफा के पास जाने के लिए बोले और वह दोनों गुफा के बाहर रुकते हैं। तभी भेड़िया गुफा के पास आकर बोलता है, मैं आया हूँ। तभी गुफा अंदर से बोलता है, आओ आओ, आज मेरे लिए क्या लाए हो तुम? भेड़िया बोलता है, नहीं आज कुछ नहीं लाया, आज मैं मिलने के लिए आया हूँ। तभी गुफा बोलता है, निकल जाओ, कुछ लेकर आओ तभी आना। भेड़िया वहां से वापस चिता और शेर सिंह के पास आता है। वह कहता है, सुनी क्या जादुई गुफा की आवाज? वह दोनों को गुफा के ऊपर कुछ सेक आया। गुफा तो बोल नहीं सकती, जरूर गुफा के अंदर कोई बैठा है। दोनों ने ठान लिया गुफा के अंदर जाने की। भेड़िए को पकड़कर वहां से शेर सिंह की गुफा में कैद कर देते हैं और वह दोनों गुफा के अंदर जाने के लिए रवाना हो जाते हैं। अगला भाग में देखेंगे गुफा के अंदर कौन छुपा हुआ है और कौन एक जादुई आवाज निकालता है। अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।